ओना संख लोग में नू चिडान दे सी, में नू मुदा मुदा कहन दे मेरे माताँ प्रेटा नू पता Kinशा में और मेरी खेलवी भी रूची सी मेरी धृष्षी सी गेाट का दू मेवहाता है भागी स्भाए ब्लाकी साथर इसमय हो इसथ कि जल चुकी सीगी ते एक वक्त ते ऐसा आ गया मैं जड़ा परफ खाना स्टार्ट कर देता हुथे बैके क्योंकि मेरा पाणी खतम हो गया सी उस चीजनों मैं अपनी कम्जोरी ची नहीं अपनी जो श्टॉक ती सारी ओडियंस नू मेरा शाश्विकाल मेरा ना आखरती हीर है ते मैं इक परवतार हो ही हां मैं हिमाचल प्रदेश दे एक छोटे जय पिंड सुल्याली तो बिलॉंग कर दी हां बचपन तो ही मैं कुछ अलग करना चौंदी सी खेल कूद विच रूची सी गी ते जदो मैं इस वारे अपने दोस्ता नू ते रिष्टेदारा नू तस्या ते उना ने मेरा खूब मजाक बनाया ए मुंड़या वाले शौंख हन कुड़ी पैदा हो गई लोग मैंनू चिडान दे सी मैंनू मुंडा मुंडा कहन दे सी ते मैंनू कहन दे सी की एक की देते जूब फेश्ची गई है या मेरा बहुत मजाक बनाऊंदे सी मैं करिकेट खेल दी सी मेंनों बहुत क्रिटिसाइज कर दे कि एतम उंड्या वाले खेल है तुनी खेल सक दीते मेरी ममी मैंनू हमेशा सपोर्ट कर दे सी कि कोई गाल नी लोका नू कैन दे बैं मैं तेरे नाल ह मेरे माता पिता नू पता सीगा कि मैं मेरी खेलकूद वीच रूची है ते मेरे पिता जी खास कर मेरे पिता जी दा मेरी लाइफ चाह बहुत ही सपोर्ट रहा है बच्पन वीच जाधा तर क्रिकेट खेल दीशी से ते मेरे पिता जी ने ही मैंनों किया कि कोई ऐसा गेम चुण जिदे विच तू देश ताना रोशन कर सके जदो मैं अपने कॉलेज दी पढ़ाई दे विच कदम रख्या तो लोका ने ओथे वी मैंनों बहुत क्रिटिसाइज किता एन सी सी जोइन करन दे दोरान ही परवता रोहन दे एक उपिचुनिटी आई कि तुसी उत्राखट जाना है ते अपने नोर्थ जोन नू रिप्रेजेंट करना है तो दो मेरी उमर 18 साल से गी उस चीज नू मैं अपनी कमजोरी च नहीं अपनी काम्याबी विच चेंज किता ते क्याइन लही ते बहुत असान शब्द है बट पहारा नू चड़ना बहुत ही मुश्किल हुन्दा है जदो मैं एक कॉर्ष जोन किता दो हजार वारा विच अठारा साल दी उमर विच मैं एक कोर्स जॉइन किता ते मैंनों बहुत मुश्किलाना सामना करना प्या असी सारे जिनने भी बच्चे ओथे कोर्स चीगे सानू 9-9 किलोमेटर विद 25 किलो वेट जो है पैदल चलना पेंदा सी इन्ही हाड ट्रेनिंग रॉक लाइमिंग जिन बहुत हाड ट्रेनिंग करन तो बाद मैं ए ग्रेड विच ओ कोर्स पास किता 2012 विच परवता रोहन दा कोर्स करन तो बाद परवता रोहन मेरा जुनून बन गया ते मैं दुनिया दी सत परवता नू क्लाइम करन दे बारे सोच या ते 2014 विच मैं माउंट एलब्रस नू क्लाइम करन दा फैसला लिता जो मेरा डिसीजन सी और असान नहीं सीगा क्योंकि परवता रोहन इक बहुत महेंगा खेल है इदा जड़ा जूता हैगा वह बहुत इदे जड़े एक्यूपमेंट हैगे वह बहुत महेंगे है एक बहुत मह मैंनू विशायद कोई स्पॉंसर करेगा ते मैंनू किसे ने स्पॉंसर नहीं किता ते अंत विच मेरे फादर ने मेरे पिता जी ने मेरे लही लोन लेया ते मैं ओ लोन लेके जो है मैं माउंट एलब्रस चंड लई गई 18 जुलाई 2014 साटे देश दे ग्रह मंतरी राजनाथ सिंग जी वलो फ्लैग ओफ करके साड़ी सारी टीम रश्या लई रवाना होई माउंट एलब्रस यूरोप दी सबतो उची चोटी एक ऐसी चोटी है जिननू क्लाइम करना असान नहीं है मैंनू बहुत मुश्किलादा साम क्योंकि सानू माउंट एलब्रस दी जड़ी उंचाई है वो 18,510 फीट है ते सानू सबतो पहले 15,000 दी हाइट दे जाना सी जदो सानू अपने बेस कैम्प दे जाना सी जदो मैं अपनी जर्नी स्टार्ट किती ते जेड़ा साड़ा गाइड सी ओ कॉपरिटिव नहीं सी गा वो मैंनों केंदा की आकरिती तुसी बहुत जाधा स्लो हो ते तुसी जदो साड़ा क्लाइमिंग डे होएगा 24 जुलाई नूँच लएगा ते तुसी पिछे रैना है जदो मैं क्लाइमिंग डे वाले दिन 24 जुलाई 2014 नो जदो मैं अपनी चढ़ाई दी माउंट एलब्रस यूरोप दी सब तो उची पीक लई अपनी चढ़ाई दी शुरुआत की ती जेडियां मैंनों मुश्किलादा सामना करना पया माइनस 40 डिगरी टेंपरेचर सी गा संबन पूरी बॉड़ी मेरी जल चुकी सी गी एक वक्त ते ऐसा आ गया हो थे कि मैं जड़ा बर्फ खाना स्टार्ट कर देता हो थे बैके क्योंकि मेरा पाणी खतम हो गया सी अंत विच मेरे बुलना जो खून वग्रेया सी ते बहुत जा है गया तो करना है तो मांट एलब्रस नू चड़ना है चोब्वी जुलाई 2014 सब्तों पहला मैं दस वजय पोज के उथे इंडिया दे फ्लैग नू रिप्रेजेंट किता थे भारत दाना रोशन किता थे मैं भारत थे सब्तों पहली महला बनी जिनने मांट एलब्रस नू बी दिया गया यदो इसत तो अलावा मैंनु प्राइड ओफ निशन दे अवार्ड तो बी नवाजी आ गया टे मैंनू ग्रेट खहाली द्वारा प्राइड ऑफ हिमाचल देना चौनियां, गलत आद्दा तो बचो, नशियां तो बचो, अपने पंजाब दा ते पारत दाना रशन करो, ते कुडियां लई मेरा एही मैसेज है, अपने हक लेई लड़ो, ते अगे वदो, ते लोकानू में एही कहना चौनियां कि जो लोग वेख देया है, भुरून ह अधिया हो रही है, उदा विरोध करो, ते कुडियां लई अवाज चको इस वीडियो बारे अपनी राए कॉमेंट सेक्षिन विट सानू दसो, अधे आपड़े मित्रा नाल एव वीडियो शेर करना ना पुलियो